आप अपना date of birth, time, place और नेम हमें हमारे कार्यक्रम के कमेंट में जरूर छोड़िए और अपना सवाल भी लिखना बिल्कुल मत भूलिए। इससे आपको आपकी जन्म कुंडली में या जीवन में हो रही समस्याओं के बारे में समझने में आसानी होगी। धर्मम धनम च धान्यम च गुरुर्वचनमौषधम सुग्रहीतश्च कर्तव्य मन्यथा तू न जीवति। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज का कार्यक्रम ग्रहों के निर्माता तत्व। अब ध्यान से समझिएगा मैं क्या कह रहा हूं। यह समस्त ब्रह्मांड पंचमहाभूतों से बना है और उनके ही अंश जो हैं वो, और ये जो पंचमहाभूत है वो ग्रहों के निर्माण में लग जाता है। ये पंचमहाभूत से ही ग्रहों का निर्माण हुआ है और उनके ही अंश हैं पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। जो पांच तत्व हैं वो पंचमहाभूतों से के अंश हैं। पंचमहाभूतों के अंश हुए पंच महातत्व, जिसे प्रायः हम अग्नि, जल, वायु और आकाश समझते हैं। ग्रहों के निर्माण में इन्हीं तत्वों की आवश्यकता होती है और इन्हीं पंच तत्वों से मिलकर के ग्रहों का निर्माण होता है, चाहे वो सूर्य हो, चाहे वो चंद्रमा हो, मंगल, गुरु, शुक्र, शनि। राहु और केतु को इसमें नहीं देखा जाता है। कारण यह है कि राहु और केतु कोई एक फिजिकल ग्रह नहीं है। एक इनकी एक जो होती है कि स्टेटस, उनका एक भौतिक रूप नहीं है, वो पारछाई है। बादल का कोई स्वरूप नहीं होता ना, जिस तरह से वो कल्पनाशील होता है। जैसे आकाश में जब बादल हम देखते हैं तो क्या सोच लेते हैं कि ये बादल ने इस आकार का अपना प्रतिरूप धारण किया है। तो बस यही बात राहु और केतु के साथ भी है कि ये किसी भी वस्तु के पारछाई मात्र हैं और इनका कोई अपना एक फिजिकल स्टेटस नहीं होता है, स्टैंड नहीं होता है। इस वजह से ये किसी तत्व से निर्मित नहीं माने जाते हैं। बात आज के कार्यक्रम में पंच महाभूतों के ग्रहों पे होगी कि कौन सा ग्रह किस तत्व का प्रतिनिधित्व करता है और कोई ग्रह विशेष किस तत्व का अधिष्ठाता होता है। कार्यक्रम शुरू के अंत के आरंभ में मैंने जो श्लोक बोला है उसका अर्थ बताऊंगा, लेकिन कार्यक्रम अंत तक देखिएगा तब पता चलेगा। एक बात बताता हूं, संस्कृत बोलने पे कई बार लोग सामने वाले को पिछड़ा हुआ भी महसूस करने लगते हैं और कई बार ये चीजें आपके वर्ग में, आपकी कक्षा में जब कोई भी विद्यार्थी संस्कृत पढ़ता है या बोल लेता है थोड़ा मोड़ा, तो सामने वाला या फिर बगल के जो विद्यार्थी होते हैं कभी-कभी उस पे हंसी ठिठोली कर लेते हैं, तुम्हें कैसे संस्कृत आ जाती है, मुझे तो संस्कृत आती ही नहीं है, मैं तो पढ़ ही नहीं पाता हूं, मेरे तो सर के ऊपर से जाती है। ये गलत बात है।
आपको पता होना चाहिए कि आप किसके साथ हंसी कर रहे हैं। लोग, लोगों को प्रायः मैंने ये कहते सुना है, संस्कृत तो आप बोल लेते हैं, आप पढ़ लेते हैं, मुझे तो संस्कृत बिल्कुल समझ में नहीं आती है। ये क्यों होता है? ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। संस्कृत हमारी मातृभाषा है और आप जिस भाषा का इस्तेमाल अभी कर रहे हैं वो वहीं से आई है। अब आते हैं कार्यक्रम के आरंभ में कि ग्रहों के निर्माता तत्व अर्थात सूर्य और मंगल, ये क्रमशः अग्नि तत्व के अधिष्ठाता ग्रह कहे जाते हैं। मतलब अगर आपकी कुंडली में सूर्य की कमजोरी है और मंगल की कमजोरी है, ये दोनों ग्रह क्रमशः मृतप्राय हैं और अवस्थागत कमजोर हैं, तो ऐसी स्थिति में आपके शरीर में भी, आपके शरीर में भी इन एलिमेंट की कमी और कमजोरी देखी जा सकती है। आप महत्वाकांक्षा आप में कम होगा, आपका ईगो कम होगा और कई बार आप ऊर्जा से कम, आ, अपने आप को महसूस करते होंगे। उसके बाद बात करते हैं चंद्रमा और शुक्र की, तो ये दोनों ग्रह जल तत्व के अंतर्गत आते हैं, मतलब ये कहीं ना कहीं जल तत्व से प्रेरित होते हैं। इनका जो तत्व होता है, इन ग्रहों का जो निर्माण हुआ है क्रमशः चंद्रमा और शुक्र का, इनका निर्माण जल से हुआ है और जल जैसे तत्वों से मिलकर के इनका निर्माण होने से जल तत्व के ऊपर इनका प्रादुर्भाव, इनका जो है एक आधिपत्य होता है। अब उसके बाद प्रिय दर्शकों, बुध की जब बात करते हैं तो बुध देखिए पृथ्वी तत्व के अंतर्गत आता है और बुध जो है वो पृथ्वी तत्व से बना हुआ ग्रह कहा जाता है, या ये कहा जा सकता है कि पृथ्वी तत्व का निर्माता, पृथ्वी तत्व से निर्मित, पृथ्वी तत्व से युक्त होकर के बुध ग्रह का निर्माण हुआ है। उसके बाद जब बात गुरु की करते हैं तो आकाश तत्व से, जो शून्य है, आकाश का मतलब क्या? जो शून्य है, जिसका कोई परिभाषा ही नहीं है, जो किसी के द्वारा परिभाषित नहीं किया जा सकता है, जिसकी कोई अपनी परिभाषा नहीं है। आकाश का मतलब क्या है? शून्य, जीरो। और क्रमशः आकाश का मतलब जहां से सूर्य, जहां से शुरू होना, वहीं पे आकर के उसका एंड होता है। तो बस यही बात है कि गुरु जो हैं वो आकाश तत्व से निर्मित ग्रह, आकाश तत्व के अधिष्ठाता या आकाश तत्व के अधिपति कहे जाते हैं। उसके बाद जब बात शनि की आती है तो ये वायु तत्व के अंतर्गत आते हैं। वायु तत्व जो अत्यंत तीव्र हो और पट मतलब तुरंत से अपनी प्रकृति और स्थिति को बदलने वाला हो, ये ग्रह हैं और उनका आधिपत्य, ये ग्रह मतलब ये तत्व जो हैं इनके अधिपति ये ग्रह कहे जाते हैं। अब कैसे? तो वायु तत्व जो है वो शनि के अंतर्गत आता है, मतलब वायु तत्व का जो अधिष्ठाता है वो शनि है, या फिर अगर शनि का निर्माण हुआ है तो वो वायु तत्व से हुआ है। अगर आकाश तो गुरु, अगर पृथ्वी तो बुध, अगर जल तो चंद्रमा और शुक्र, अगर अग्नि तो सूर्य और मंगल। ये बातें हैं। अगर अब यहां पे ये तो परिभाषा थी और मैंने आपको बता दिया, अब इसको समझिए कैसे ये काम करते हैं। मैंने जैसे कि आरंभ में कहा है कि ये समस्त ब्रह्मांड पंच महाभूतों से बना है और उसके ही अंश हैं पंच तत्व, जो क्रमशः पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश हैं। प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक पिंड, इस धरती का प्रत्येक अंश, चाहे वो कितना ही निम्नतम क्यों ना हो, उसमें ये पंच महाभूत अर्थात उनके जो अंश हैं पंच तत्व, वो निर्मित हैं, वो उसी से निर्मित है और ये पंच तत्वों से मिलकर ही, मिलकर के ही इस समस्त ब्रह्मांड का आदुर, प्रादुर्भाव, आविर्भाव हुआ है। जिस शरीर के अंदर, अब इसी को पकड़ना है कि जिस शरीर के अंदर जिस तत्व की कमी होती है, जिस शरीर के अंदर जिस तत्व की कमी होती है, उस कमी को पूरा करने के लिए हम उस अधिष्ठाता के पास नमस्कार करते हैं, प्रणाम करते हैं, उन्हें मनाने का प्रयास करते हैं, वो तत्व मुझे दे दो, मुझ में उस तत्व की कमी है। जब कुंडली में सूर्य की कमजोरी होगी, जब मंगल की कमी, कमजोरी होगी, जब शुक्र की कमजोरी होगी, तब उससे संबंधित जो क्षेत्र होते हैं उसके कमतरी के बारे में आपको आसानी से पता चल जाता है। और ये कई बार ऐसा होता है कि उसी चीज को पूरित करने के लिए हम रत्न की शरण में जाते हैं, रंग की शरण में जाते हैं, भोजन की शरण में जाते हैं, और ये फिजिकल लेवल पे बहुत ज्यादा काम करता है। जैसे मान लीजिए आपके अंदर पीत वर्ण की कमी है, पीत वर्ण की कमी होगी तो आप क्या करेंगे? क्योंकि ये रंगों का संसार है तो आप पीले रंगों का इस्तेमाल ज्यादा करेंगे। तो बस यही बात है कि अगर आपके अंदर रक्त वर्ण की कमजोरी हो रही है तो आप सूर्य की आराधना करने लगेंगे। अगर पित्त वर्ण की कमजोरी आ रही है तो गुरु की आराधना करने लगेंगे, हे भगवान मुझे उस तत्व की कमी है, मुझे दे दो। आप उस तत्व के अधिष्ठाता हैं, आपके पास उस तत्व की अधिकता है, मेरे पास कमी है, मुझे दे दो। आपके पास तो वो अकूत भंडार है उस रंग की, और मेरे अंदर उस चीज की कमी है। इसको आप और नजदीक से आके समझाता हूं, थोड़ा सा समझिएगा। जिस भी व्यक्ति के अंदर, जिस भी व्यक्ति के अंदर शुक्र तत्व की कमजोरी होती है, वो क्या करता है? वो शुक्र के शरण में जाता है। शुक्र के शरण में जाने का मतलब है कि वो उससे संबंधित रत्न धारण करता है, और उससे संबंधित रत्न धारण करने के बाद उसके अंदर वो जो तत्व है जाता है, उसके अंदर जो है उसका जो है वो शरीर के अंदर उसे डाला जाता है। या फिर ये कह सकते हैं कि जैसे ही वो उस रत्न के शरण में जाता है, जैसे ही वो वो रत्न वो धारण करता है, उसके शरीर के अंदर वो तत्व जागृत होने लगता है। और एक बात अगर इसको ऐसे समझें तो किसी भी शरीर के अंदर ये तत्व बिल्कुल ना हो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि है ही नहीं, नील है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो नहीं है। अगर कोई एक तत्व नहीं होगा तो आपका शरीर समुचित ढंग से काम ही नहीं करेगा। हां, निश्चित रूप से ऐसा संभव है कि वो कम है, वो कमजोर है, उसमें जागृति नहीं है, वो एक्टिवेट नहीं है, वो संचालित नहीं कर पा रहा है अपने आप को, अपनी अवस्था को वो समझ नहीं पा रहा है कि वो सुसुप्ता है, मृतावस्था में है, जागृत है या फिर प्रमुदित है, वो कैसी स्थिति में है वो खुद को समझ नहीं पा रहा है। तो जैसे ही व्यक्ति अगर अपने तत्वों को पहचान लेता है, अपने स्थितियों को समझ लेता है कि मेरे अंदर किस तत्व की अधिकता है, जैसे आपके अंदर अगर गर्मी ज्यादा है तो उसको संतुलित करने के लिए आप चंद्रमा के शरण में जाते हैं, हे प्रभु मुझमें थोड़ी शीतलता दे दीजिए, मुझमें थोड़ी शीतलता दे दीजिए तो मैं शीतल हो जाऊंगा। हे प्रभु मैं, मुझमें शीतलता ज्यादा है, मेरे अंदर एक्टिवनेस जो है वो कम है, तो आप सूर्य की शरण में जाते हैं, मंगल की शरण में जाते हैं। तो ये बातें ग्रहों के तत्व के आधार पर इसको समझा जा सकता है। और ये बिल्कुल समझने वाली बात है कि अगर आपके अंदर विटामिन ए की कमी होती है तो निश्चित रूप से आपको गाजर खाना होगा। अगर आपके अंदर निश्चित रूप से अगर विटामिन सी की कमजोरी हो रही है तो आंवले की शरण में जानी ही, जाना ही होगा, इसका कोई और उपाय नहीं है। हो सकता है उसका सोर्स जो है वो अलग-अलग तरीके का हो, हो सकता है आप कोई एलोपैथिक दवाई ले लें, हो सकता है आप कोई और अन्य दवाइयां ले लें, लेकिन सोर्स वही रहेगा, वो आएगा वहीं से, वो शी ही रहेगा, ए ही रहेगा, बस यही बात है। आप उसे रत्न के माध्यम से भी ले सकते हैं, आप उसे एलोपैथिक दवाई के माध्यम से भी ले सकते हैं, आप उसे होम्योपैथिक से भी ले सकते हैं, आप उसे आयुर्वेद से भी ले सकते हैं। तरीका कई है, तरीका कई हो सकता है, लेकिन तत्व तो उसमें वही विद्यमान है, आप कहीं से भी उठा करके ले लीजिए। ज्योतिष, रत्न, मंत्र और पूजा पाठ पे भरोसा करता है तो दवाइयां अपने अपने हिसाब से काम करती हैं, बस यही बात है। इसको अन्यथा और बिल्कुल भी भेद स्वरूप नहीं समझना चाहिए। एक छोटे से कार्यक्रम में मैंने आपके अंदर के तत्वों को पकड़ने का प्रयास किया है, किसकी कमी है उसको देखना होगा और जिसकी कमी है उसको मेंटेन करके रखना होगा, उसका नियमन करना होगा, अच्छे तरीके से उसको संचालित करना होगा, उसको बर्बाद नहीं करना है। चाहे वो जल तत्व से बात हो, पृथ्वी तत्व से बात हो, वायु तत्व से बात हो या अग्नि तत्व से बात हो। कुछ इसी तरह से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। एक बात कहना चाहूंगा जाते जाते, आप अपना date of birth, time, place और नेम हमें हमारे कार्यक्रम के कमेंट में जरूर छोड़िए और अपना सवाल भी लिखना बिल्कुल मत भूलिए। इससे आपको आपकी जन्म कुंडली में या जीवन में हो रही समस्याओं के बारे में समझने में आसानी होगी। जाते जाते मैंने जो ऊपर श्लोक बोला था उसका अर्थ समझा देता हूं।
ध्यान से समझिएगा, धर्म, धन, दवाइयां और गुरु की वाणी। धर्म, धन, दवाइयां और गुरु की वाणी, इसका शत प्रतिशत और बिना बर्बादी किए पूरा का पूरा अध्ययन कर लेना चाहिए। मतलब यह है कि धर्म जो है उसका हमेशा पालन करते रहिए। जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसमें एक बार यह देख लीजिए कि क्या ये धर्म हमें आज्ञा दे रहा है ऐसा करने के लिए। उसके बाद अगर धन कमा रहे हैं तो यह निश्चित रूप से इसका अत्यंत आवश्यक है जानना कि वो धन आ कहां से रहा है। और तीसरी बात कि आप के जो गुरु बता रहे हैं ना, आपके जो गुरु बता रहे हैं उसका शत प्रतिशत उसको एक्सेप्ट कर लीजिए, जैसे का तैसा। और उसके बाद दवाइयां वो कड़वी होती हैं लेकिन खाना तो पड़ेगा। अगर इसका बर्बाद होना आपके हाथ से है तो निश्चित रूप से ये आपके क्षति की कारण बन सकती हैं, आपके क्षति के लिए ये प्रमुख कारण बन सकती हैं। इसलिए इन सभी चीजों का अत्यंत गंभीरता से और पूरा का पूरा लाभ लेना चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए। कुछ इसी तरह से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। हमारा इंतजार करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।